हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए Class 7 की गणित विषय की कार्यपत्रक नंबर 20। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें शुरू से आखिर तक पूरा देखें, जिससे आपको यह Worksheet का कंटेंट समझने में आसानी होगी। और बच्चों हमारे वीडियोस को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet का टाइटल है बच्चों घातांक और घात दशमलव संख्या पद्धति। हमें बताया गया है आओ दोहराएँ। बहुत बड़ी संख्याएँ पढ़ने, समझने, तुलना करने में हम घातांकों का प्रयोग करते हैं। इसका हमें बताया गया बच्चों संख्या का प्रसारित रूप क्या होता है। जैसे यहाँ पे उदाहरण के लिए दिया गया सैंतालीस हजार पाँच सौ इकसठ को हम लिख सकते हैं चार गुणा दस हजार जमा सात गुणा हजार जमा पाँच गुणा सौ जमा छः गुणा दस जमा एक। संख्या दस हजार का संक्षिप्त रूप हम घातांकों का प्रयोग करके लिख सकते हैं। दस हजार को लिख सकते हैं दस गुणा दस गुणा दस गुणा दस, या फिर इसको हम लिख सकते हैं दस की घात चार। इसी प्रकार हजार को हम दस की घात के रूप में लिख सकते हैं दस गुणा दस गुणा दस, जिससे बनेगा दस की घात तीन। किसी भी संख्या को एक दशमलव शून्य और दस दशमलव शून्य के बीच की एक दशमलव संख्या जिसमें एक दशमलव शून्य सम्मिलित है और दस की घात के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। संख्या के रूप में उसको मानक रूप कहते हैं। सबसे पहले हम बताया गया संख्या का प्रसारित रूप वह क्या होता है। उदाहरण दिया गया संख्या 3,90,878 को घातांक के रूप में व्यक्त कीजिए। अब बच्चों इस संख्या को हम घातांक के रूप में कैसे व्यक्त कर सकते हैं वह देखते हैं। पहले बच्चों इसका हम प्रसारित रूप लिखेंगे। प्रसारित रूप में क्या करेंगे, तीन गुणा एक लाख जमा नौ गुणा दस हजार जमा शून्य गुणा हजार जमा आठ गुणा सौ जमा सात गुणा दस जमा आठ गुणा एक। इसको आप लिख सकते हैं बच्चों तीन गुणा दस की घात पाँच जमा नौ गुणा दस की घात चार जमा शून्य गुणा दस की घात तीन जमा आठ गुणा दस की घात दो जमा सात गुणा दस की घात एक और जमा आठ गुणा दस की घात शून्य। बच्चों दस की घात शून्य का अर्थ यहाँ पे एक ही होगा। यह बच्चों जो है आपका, यह आपकी दी गई संख्या का घातांकीय रूप है। यहाँ दस के घातांक अधिकतम मान पाँच से प्रारंभ होते हुए एक एक करके घटते हुए शून्य तक आ जाते हैं। यहाँ बच्चों घात जो थे वह पाँच से शुरू होके शून्य तक आ गए हैं आखिर में। और उसके बाद संख्या का मानक रूप दिखाया गया है। दशमलव बिंदु से बाईं ओर के अंकों की संख्या गिनकर उससे एक घटाकर जो प्राप्त होता है वही दस का घातांक होता है, या बाईं ओर दशमलव जितने अंक जाता है वह उसका घातांक होता है। उदाहरण दिया गया संख्या तो उनतालीस हजार सतासी दशमलव आठ के मानक रूप में व्यक्त कीजिए। अब बच्चों इसको मानक रूप में कैसे व्यक्त कर सकते हैं, पहली संख्या के बाद इसका दशमलव संख्या लगा देंगे और देखेंगे वह सीधे हाथ से उल्टे तरफ कितनी संख्या आगे आई है। तो बच्चों उनतालीस हजार सतासी दशमलव आठ का हमने लिखा तीन दशमलव नौ शून्य आठ सात आठ गुणा दस हजार, जिससे बन गया तीन दशमलव नौ शून्य आठ सात आठ गुणा दस की घात चार। संकेत दिया गया एक दशमलव शून्य और दस दशमलव शून्य के बीच की एक दशमलव संख्या।
उदाहरण दूसरा है बच्चों, संख्या तीन लाख नब्बे हजार आठ सौ अठहत्तर को मानक रूप में व्यक्त कीजिए। अब बच्चों इसको मानक रूप में कैसे व्यक्त कर सकते हैं? तीन लाख नब्बे हजार आठ सौ सत्तर को आप लिख सकते हैं तीन दशमलव नौ शून्य आठ सात आठ गुणा एक लाख। एक लाख को बच्चों बच्चों पाँच शून्य आते हैं, तो इसलिए हमने लिखा तीन दशमलव नौ शून्य आठ सात आठ गुणा दस की घात पाँच। इसके बाद हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं, चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के उत्तर। पहला बच्चों, संख्या को घातांकीय रूप और मानक रूप में व्यक्त कीजिए। बच्चों यहाँ पे जो संख्याएं दी गई हैं इसमें बच्चों हमने इसके तीनों रूप दिखाए हैं, पहला प्रसारित रूप, दूसरा घातांकीय रूप और तीसरा इसका मानक रूप। यह बच्चों इसका मानक रूप है, तो आप इन तीनों को इसमें लिख सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसका घातांकीय और मानक रूप ही लिख सकते हैं। अगली संख्या बच्चों, इसमें भी हमने तीनों रूप दिखाए, इसके प्रसारित, घातांकीय और मानक रूप। आप चाहें तो इसके तीनों रूप लिख सकते हैं या फिर घातांकीय और मानक रूप लिख सकते हैं। इसी प्रकार बच्चों अगली संख्या, उसमें हमने प्रसारित रूप, घातांकीय रूप और मानक रूप तीनों दर्शाए हैं। अगली संख्या बच्चों, उसमें हमने यही किया है, प्रसारित रूप, घातांकीय रूप और मानक रूप तीनों दर्शाए हैं। आप इन तीनों रूपों को उत्तर में लिख सकते हैं। अगला बच्चों बीस हजार अड़सठ, इसके बच्चों हमने प्रसारित रूप, घातांकीय रूप और मानक रूप तीनों दर्शाए हैं, इनके आप उत्तर में लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में प्रकट होने वाली संख्याओं को मानक रूप में व्यक्त कीजिए। यहाँ बच्चों हमें कुछ कथन दिए गए, उनमें कुछ संख्याएं आ रही हैं, उन्हें हमें मानक रूप में व्यक्त करना है। पहले में बच्चों हमें बताया गया प्रकाश की चाल कितनी होती है, तो इसमें आप बच्चों देखेंगे तो इसमें हमें आठ शून्य है तीन के बाद, तो इसको हम लिखते हैं तीन गुणा एक के बाद आठ शून्य है, जिसको आप लिखते हैं तीन गुणा दस की घात आठ। इसके बाद जो हमें सूर्य का व्यास बताया गया है, व्यास कितना है उसका, तो इसमें बच्चों आप देखेंगे चौदह के बाद इसमें आठ शून्य आते हैं, परंतु बीच में आप क्या करेंगे, एक के बाद दशमलव लगाएंगे, तो यहाँ पे आप एक के बाद नौ शून्य लगाएंगे, क्योंकि आप शून्य के बाद एक और संख्या को दशमलव के बाद ले रहे हैं, तो यहाँ पे हमें नौ शून्य लगाएंगे। इसके बाद यहाँ बनेगा एक दशमलव चार गुणा दस की घात नौ। अगला है बच्चों, पृथ्वी में कितना समुद्र जल है उसके बारे में बताया गया कितना क्यूबिक किलोमीटर है। इसमें आप बच्चों देखेंगे इसमें छः शून्य है और हमने एक के बाद दशमलव लगाया, तो हम क्या करेंगे इन तीनों संख्याओं को भी साथ में जोड़ लेंगे कि कितने शून्य लगाने हैं। तो यहाँ बन गया एक दशमलव तीन पाँच तीन और दशमलव के बाद हमारी नौ संख्या थी, तो हमने यहाँ पे एक के बाद नौ शून्य लगा दिए, जिससे बन गया एक दशमलव तीन पाँच तीन गुणा दस की घात नौ। अगला प्रश्न है बच्चों, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी दी गई है इसमें। इस दूरी में बच्चों हम तीन के बाद दशमलव लगाएंगे तो देखेंगे उसके बाद कितनी संख्याएं हैं, वह आठ संख्याएं, तो हम लिखेंगे तीन दशमलव आठ चार और एक के बाद आठ शून्य लगा देंगे, जिससे बनेगा तीन दशमलव आठ चार गुणा दस की घात आठ। इसका बताया गया हमें बच्चों कि विश्वमंडल कितना पुराना है, कितने साल पुराना है।
तो हम इसमें देखेंगे कितने शून्य है इसमें, इसमें नौ शून्य है और एक और संख्या है जो हमारी दशमलव के बाद आएगी, तो इसमें हम कुल मिलाकर दस शून्य लगाएंगे एक के बाद, जिससे बनेगा एक दशमलव दो और एक के बाद दस शून्य, जिससे बन जाएगा एक दशमलव दो गुना दस की घात दस। बच्चों यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.